Hello everyone, Kanojesir here and welcomes you Student Point Academy. Students, today in this video we are going to study the lesson number 10 of standard 6th Science, Force and Type of Forces. So students, आज के इस वीडियो में हम Force और Force के टाइप्स के बारे में पढ़ने वाले हैं और ये लेसन बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। और साथ ही हम इस वीडियो में आपको इस टॉपिक को बहुत ही क्लियरली और बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करने वाले हैं। सो स्टूडेंट्स, अगर आप इस टॉपिक को क्लियरली समझना चाहते हैं तो वीडियो को आपको पूरा देखना है ताकि हम Force के बारे में जानेंगे और Force के सभी टाइप्स के बारे में भी समझेंगे। तो बच्चों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या फिर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया और अगर आप चाहते हैं कि इस तरह के वीडियोस हम हमेशा आपके लिए लेकर आते रहे तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब के साथ ऑल नोटिफिकेशन पर भी क्लिक कीजिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं। So students, lesson number 10, force and type of force. Okay, observe and discuss. देखिए यहाँ पर कुछ पिक्चर्स दिए हुए हैं। ओके, जस्ट ऑब्जर्व it, इसे ऑब्जर्व कीजिए, डिस्कस करते हैं। आइए देखते हैं कि किस तरह फोर्सेस के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। ओके, देखिए ये जो बॉय है ये बोट को आगे ढकेलने की कोशिश कर रहा है इस चप्पू के माध्यम से। ओके, इसे आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। ओके, इस पर उंगली से प्रेशर दिया जा रहा है, उसे भी प्रेशर देके तोड़ा जा रहा है। ओके, ये पुलिंग की जा रही है, बुल्स जो है कार्ड को पुल कर रहे हैं। ओके, ये जो व्हील है, ओके, इसे रोटेट किया जा रहा है, बॉल को यहाँ पर इस बॉय ने किक किया है। तो यहाँ पर जितने भी ऑब्जेक्ट है ये सभी ऑब्जेक्ट मूव हो रहे हैं। ओके, ये मूव हो रही है, इसका शेप चेंज हो रहा है, ये स्टिक जो है यहाँ पर टूटने वाली है। ओके, ये व्हील जो है आगे बढ़ रहा है, बॉल ऊपर की ओर जा रहा है। मतलब सभी ने क्या किया है, अपनी जगह को डिस्प्लेस किया है। ओके, किसी का शेप चेंज हुआ है, किसी का प्लेस चेंज हुआ है। ओके, और प्लेस और ये शेप दोनों जो चेंज हो रहे हैं ये ओनली एंड ओनली Force के कारण हो रहे हैं। तो आइए देखते हैं Force के बारे में। देखिए, no object change its position on its own. तो कोई भी ऑब्जेक्ट खुद से अपनी जगह को नहीं बदल सकता, क्योंकि कोई भी ऑब्जेक्ट जो है वो जीवित नहीं है। ओके, ये सारे जो ऑब्जेक्ट है ये निर्जीव है, it means non living thing. और नॉन लिविंग थिंग में जान नहीं होती तो वो खुद से उठकर तो इधर उधर चल नहीं सकती। हम भी आगे बढ़ते हैं तो हम भी चलते समय Force का यूज करते हैं, जिसे फ्रिक्शनल Force कहते हैं। जब हम जमीन में आगे की ओर चलते हैं तो हम पैर को जब आगे बढ़ाते हैं, जैसे ओके इस मेरे फिंगर्स को देखिए, जब हम पैर को आगे बढ़ाते हैं तो पैरों से जमीन को पीछे ढकेलते हैं तो ही हमारे पैर आगे बढ़ते हैं। ओके, ये फैक्ट है। अगर ये इसका एग्जाम्पल आपको देखना है तो आप किसी चिकनी फर्श पर थोड़ा सा ऑयल फेंक दीजिए, डाल दीजिए और उस पर चलने की कोशिश कीजिए, आपको समझ में आ जाएगा कि फ्रिक्शन Force हमारे लिए क्यों जरूरी है। Okay, so No object change its position on its own, कोई भी ऑब्जेक्ट खुद से अपनी जगह को नहीं बदलता। Force is required to move an object, और किसी भी ऑब्जेक्ट को मूव करने के लिए हमें जिस चीज की जरूरत पड़ती है वो है force. So force is used to change the direction of an object in motion और टू स्टॉप it. तो जो Force है, Force किसी भी ऑब्जेक्ट का डायरेक्शन बदलने में मदद करता है, उसे मूव करने में मदद करता है, उसे स्टॉप करने में मदद करता है और उसका शेप चेंज करने में भी मदद करता है। समझ में आ रहा है? Force के बिना ना किसी चीज का शेप चेंज हो सकता है, ना ही किसी का डायरेक्शन, ना ही कोई चीज मूव हो सकती है और ना ही कोई चीज रुक सकती है। अगर कोई चीज मूवमेंट में है उसे रोकना है तो Force की जरूरत पड़ेगी, अगर कोई चीज रुकी है उसे मूव करना है तो Force की जरूरत पड़ेगी, अगर कोई ऑब्जेक्ट आ रहा है और उसका डायरेक्शन चेंज करना है तो Force की जरूरत पड़ेगी। जैसे कि मान लीजिए बॉलर बॉल को फेंकता है बैट्समैन के साइड में और बैट्समैन बॉल को बॉलर के साइड में, मतलब अपने अपोजिट डायरेक्शन, आने वाली बॉल को अपोजिट डायरेक्शन में भेजता है, मतलब यहां पर बॉल का डायरेक्शन बदल गया। ओके, बॉल जो है वो बैट्समैन की तरफ जा रही है पर बैट्समैन उस बॉल को कहीं और भेज देता है, तो बॉल का वो डायरेक्शन बदल देता है और डायरेक्शन बदलने के लिए जो यूज करता है वो है Force, जो बैट के द्वारा अप्लाई किया जाता है। ओके, तो Force का यूज करके आप डायरेक्शन चेंज कर सकते हैं, ध्यान में रखिए, नोट डाउन कीजिए, आप डायरेक्शन चेंज कर सकते हैं। ओके, आप किसी चीज को मूव कर सकते हैं, आप मूविंग चीज को रोक सकते हैं और किसी भी चीज का आप शेप चेंज कर सकते हैं। ओके, उसके बाद यहां पर देखिए कुछ एग्जाम्पल हैं, वो देखते हैं। First, what happen when you hold the two end of spring and pull them apart. आइए जी देखिए, ये स्प्रिंग है, स्प्रिंग के दो एंड को अगर आप खींचते हैं तो क्या होगा? अगर आप इसे खींचते हैं, देखिए ये एक स्प्रिंग है और स्प्रिंग में स्पेशल टाइप का एक Force होता है ऑलरेडी, पर जब वो उस पोजीशन में आती है तब, ओके, इसमें ऑलरेडी एक पोटेंशियल एनर्जी होती है। ओके, तो मान लीजिए आप जैसे कि रबर है, है ना, रबर बैंड, आप उसको खींचते हो, छोड़ते हो तो वापस अपनी पोजीशन में आ जाता है, इस साइड से भी छोड़ेंगे तो भी वापस अपनी पोजीशन में आ जाता है। ओके, रबर बैंड है, रबर बैंड है ये, इसको आपने स्ट्रेच कर लिया, ओके, खींच लिया, तो आप यहां से रिलीज करोगे तो भी वो वापस अपनी पोजीशन में आ जाएगा, छोटा हो जाएगा। मतलब आपने पकड़ के इसको खींच तान के लंबा कर दिया, पर आप उसे छोड़ते हो तो ये वापस अपनी पोजीशन में आ जाता है। वैसे स्प्रिंग भी है, तो जब हम स्प्रिंग के दोनों एंड को खींचेंगे तो क्या होगा कि ये स्प्रिंग Force लगाएगी इधर और इधर, मतलब हमारे दोनों हाथों में एक Force एक खिंचाव समझ में आएगा और छोड़ते ही ये स्प्रिंग आपस में एक दूसरे की तरफ चिपक कर कुछ इस तरह से हो जाएगी, छोटी हो जाएगी। समझ में आया? मतलब जब भी हम किसी स्प्रिंग को दोनों हाथों से खींचते हैं तो हमें एक Force अप्लाई होता है, एक Force जनरेट होता है। ओके, वो खुद हमारे हाथों को अपनी तरफ खींचने की कोशिश करती है। Next, what happen when a blacksmith hammers a red hot piece of iron. ये जो ब्लैकस्मिथ है, ब्लैकस्मिथ यानी होता है लोहार, जो लोहे का काम करते हैं। ओके, तो जो लोहार होते हैं, ब्लैकस्मिथ है, ये ब्लैकस्मिथ जो है ये इस लोहे को मतलब आयरन को, रेड हॉट आयरन पीस है, ये कैसा पीस है? Red hot piece of iron, मतलब लोहे का एक पीस है, टुकड़ा है जो कि पूरी तरह से गर्म किया गया है। अब इस पर मारने से क्या होगा? ओके, जब ब्लैकस्मिथ इस गर्म लोहे के टुकड़े पर हैमरिंग करता है तो जो गर्म लोहे का टुकड़ा होता है, जैसे जो आयरन मेटल है, आयरन मेटल को जब हम हीट करते हैं, बहुत ज्यादा हीट, रेड होते तक हीट करते हैं, जैसे देखिए यहाँ पर ये कितना हीट है, बहुत ज्यादा है ना, काफी गर्म है ये। ओके, जहां पे ये रेड कलर में दिखा दे रहा है, ये काफी गर्म है। तो जब भी आयरन मेटल गर्म होता है, इतना गर्म कि वो लाल हो जाए, उस समय वो सॉफ्ट रहता है, नरम पड़ जाता है, और ऐसे समय उसका शेप चेंज करना बहुत आसान हो जाता है। इसलिए किसी भी आयरन मेटल का अगर शेप चेंज करना है तो उसे पहले गर्म किया जाता है और फिर उसके ऊपर हैमरिंग करके उसका शेप चेंज किया जाता है। तो what happen when a blacksmith hammer a red hot piece, जब ब्लैकस्मिथ इस रेड हॉट पीस को हैमरिंग करेगा तो क्या होगा, इस आयरन का शेप चेंज हो जाएगा। तो इन दोनों चीजों से हमें क्या कंक्लूजन मिलता है, ये ऊपर वाला एग्जाम्पल 1 और ये 2। तो इससे कंक्लूजन जो हमें मिलता है वो है कि force is necessary to change the shape of an object, मतलब किसी भी ऑब्जेक्ट के शेप को चेंज करने के लिए Force जरूरी है। तो यहां पर भी देखो, इस स्प्रिंग को हम खींच रहे हैं तो इसका शेप चेंज हो रहा है, यहां पर हैमरिंग कर रहे हैं तो इसका शेप चेंज हो रहा है, रबर बैंड को अगर आप खींचते हैं तो उसका शेप चेंज होता है। तो किसी भी चीज का अगर हमें शेप चेंज करना है तो उसका शेप चेंज करने के लिए Force अप्लाई करना जरूरी होता है। Okay, <clears throat> now second is a type of force. Okay, अभी हम टाइप ऑफ Force के बारे में देखेंगे। तो देखिए, आइए पढ़ते हैं टाइप ऑफ Force में क्या दिया हुआ है। Look at here, muscular force. तो सबसे पहला है हमारा टाइप ऑफ Force में है मस्कुलर Force. हमने Force के बारे में पढ़ लिया। Force is necessary to change the direction of an object, to move it और स्टॉप it और change the shape of it, है ना। तो Force किन किन कामों के लिए यूज होता है वो हमने पढ़ लिया। अब Force के हम टाइप देखेंगे। Force का जो पहला टाइप हम देख रहे हैं वो है मस्कुलर Force.
Okay, the force applied with the help of muscles is called muscular force. अब यहां पर देखिए ये वेट को लिफ्ट कर रहे हैं, ओके, लिफ्टिंग, वेट लिफ्टिंग कर रहे हैं, वेट लिफ्टिंग कर रहे हैं, बॉडी बिल्डर बॉडी बना रहे हैं। तो ये क्या कर रहे हैं, इस वेट को उठाने के लिए अपनी मसल्स का यूज कर रहे हैं, अपनी स्ट्रेंथ का यूज कर रहे हैं, अपनी पावर का यूज कर रहे हैं, अपनी ताकत का यूज कर रहे हैं। तो ये इन मसल्स का यूज कर रहे हैं। ओके, तो ये जो Force लगा है ये इन मसल्स से लगा है। मान लीजिए अगर इनकी मसल्स कमजोर होती तो क्या ये इतना ज्यादा Force उठा पाते? नहीं, है ना। तो जैसे आपके मसल्स आप उस तरह का Force उठा सकते हैं। सो यहां पर देखिए तो ये जो Force अप्लाई हुआ है ये मसल्स के थ्रू हुआ है और ये जो वर्कआउट हो रहा है ये मसल्स के Force के कारण की मदद से हो रहा है। तो that is, इस तरह के काम के लिए जो Force हम लगाते हैं वो होता है muscular force. Okay, the force apply with the help of muscles. जब हम मसल्स की मदद से Force अप्लाई करते हैं तो उसे मस्कुलर Force कहा जाता है। I hope that आपको मस्कुलर Force समझ में आ गया। सेकेंड है हमारा मैकेनिकल Force. तो मैकेनिकल, मैक यानी मशीन, मैकेनिकल मतलब मशीन से द्वारा लगाया गया force. The force applied by means of machine is called mechanical force. एक ऐसा Force जो मशीन के थ्रू अप्लाई किया जाता है उसे मैकेनिकल Force कहते हैं। अब ये मशीन को चलाने के लिए इलेक्ट्रिक एनर्जी लग सकती है या मैन पावर लग सकता है। इंसान भी मशीन, जैसे सिलाई मशीन, सिलाई मशीन को चलाने के लिए इंसान की जरूरत पड़ती है, वो पैडल मारते हैं, ओके, अपने मसल्स, मस्कुलर Force को वो देते हैं मशीन पर और वो चेंज होता है मैकेनिकल Force में और बाद में वो मशीन घूमती है। ओके, तो आफ्टर ऑल उसको ये मशीन को घुमाने के लिए दो तरह की एनर्जीज लगती है, एक तो इलेक्ट्रिक एनर्जी लगेगी या फिर मस्कुलर Force लगेगा। ओके, जो भी लगे, पर ये मशीन वर्क कर रही है। फिर मशीन वर्क करके कोई एक काम हो रहा है, जैसे ट्रैक्टर चल रहा है या मिक्सर ग्राइंडिंग, ओके, मिक्सर घूम रही है या सिलाई मशीन चल रही है, तो ये जो है ये मैकेनिकल Force है, इसमें मशीन काम कर रही है। तो एक ऐसा Force जो मशीन द्वारा लगाया जाता है किसी काम को करने के लिए, that is a mechanical force. We use different machines for doing many task. हम बहुत सारी अलग अलग मशीन का यूज करते हैं अलग अलग कामों के लिए। Muscular force is used to for running some machines. तो जैसे हमने थोड़ी देर पहले बताया था, जैसा अभी बताया था कि कुछ मशीन ऐसी होती है जिसे चलाने के लिए मस्कुलर Force की जरूरत होती है। Some machines are run by using electrical और फ्यूल। कुछ मशीन ऐसी होती है जिन्हें इलेक्ट्रिक से चलाया जाता है, कुछ मशीन ऐसी होती है जिन्हें फ्यूल से चलाया जाता है। जैसे ये है तो सिलाई मशीन मस्कुलर Force से चलेगी, मिक्सर ग्राइंडर इलेक्ट्रिकल Force से चलेगा, ओके, इलेक्ट्रिक से, और जो ट्रैक्टर है ये फ्यूल से चलेगा। Okay, so Machines like the latter called automatic machines. और कुछ ऐसी मशीन्स होती हैं जो ऑटोमेटिक भी होती है, because a mechanical force is use here, क्योंकि वहां पर मैकेनिकल Force यूज किया जाता है। फॉर एग्जांपल जैसे sewing machine, electric pump, washing machine, mixer, make the list of other such. और आप चाहें तो ऐसे ही और कुछ एग्जाम्पल की आप लिस्ट बना सकते हैं। ओके, तो आपको देखिए हमने दो चीजें पढ़ी है, एक है मस्कुलर Force जो मसल्स से लगाया जाता है, एक है मैकेनिकल Force जो मशीन के थ्रू लगाया जाता है। अब चलते हैं ग्रेविटेशनल Force की ओर। ओके, तो देखिए, if an object is thrown upward by applying force, जब हम किसी ऑब्जेक्ट को Force लगाकर ऊपर की ओर फेंकते हैं, okay, it reaches a certain height. Okay, तो ये क्या होता है कि ये कुछ दूरी तक जाता है, और जब मतलब इस ऑब्जेक्ट को, कोई भी ऑब्जेक्ट आप जैसे फेंकते हैं, देखो एक छोटा बच्चा फेंकेगा तो ऑब्जेक्ट ज्यादा ऊपर नहीं जाएगा, एक बड़ा व्यक्ति फेंकेगा तो ऑब्जेक्ट और ज्यादा ऊपर जाएगा। मतलब क्या है कि आप जितनी ज्यादा ताकत से उसे ऊपर फेंकेंगे वो उतनी ज्यादा ऊपर जाएगा। ओके, तो मान लीजिए इस बॉय ने अपनी पूरी ताकत से इस बॉल को यहां तक, तो ये बॉल जो है, इस बॉल में जितनी ताकत लगी थी, जितना Force अप्लाई हुआ था, ये यहाँ कुछ हाइट तक गया, और कुछ हाइट पर जाने के बाद इस पर लगा हुआ Force वो जीरो हो गया, और उसके बाद उसे ग्रेविटेशन Force ने नीचे अपनी तरफ खींचना शुरू कर दिया। So the earth pull the object towards itself. जो अर्थ होती है वो ऑब्जेक्ट को अपनी ओर खींचने की कोशिश करती है। अब यहाँ पर एक बात यह है कि इस ग्रेविटेशनल Force में जब इस बॉल को ऊपर फेंका गया, इस बात को ध्यान से समझना है स्टूडेंट्स आपको, जब इस बॉल को ऊपर की ओर फेंका गया, ओके, जब इस बॉल को ऊपर की ओर फेंका गया तो ग्रेविटेशनल Force इस पर कंटिन्यूअसली काम कर रहा था, तो ग्रेविटेशनल Force इसे कंटिन्यू नीचे खींच रहा था, वापस आ जाए, वापस आ जाए, वापस आ जाए, वापस आ जाए। तो ग्रेविटेशनल Force उस पर कंटिन्यू काम कर रहा था नीचे खींचने के लिए। इसलिए क्या हुआ कि ये बॉल कुछ ही दूरी तक जा पाया, क्योंकि नीचे से एक Force उसे खींच रहा था, जा गया गया गया, और कुछ देर पर उसकी जो पावर है वो कम हो गई, एक पॉइंट पर आकर वो रुक गया और वापस वो नीचे गिरना शुरू हो गया। तो ये जो Force था ये ग्रेविटेशनल Force के कारण हुआ। ओके, तो कोई भी ऑब्जेक्ट जब हम ऊपर की ओर फेंकते हैं Force अप्लाई करके, वो कुछ हाइट तक ऊपर जाता है, it reaches certain height and comes down again, और वापस वो नीचे की ओर आता है। So the earth pulls all the object towards itself. वो इसलिए क्योंकि अर्थ जो है वो सभी ऑब्जेक्ट को खुद नीचे की ओर खींचता है। जैसे कि ये मैंगो है, मैंगो पेड़ से छूटा तो ये नीचे ही गिरेगा, ओके, इधर उधर नहीं जाएगा। So the force applied by the earth to pull object towards itself, it's called a gravitational force. तो ग्रेविटेशनल Force हमारे लिए कोई नया तो है नहीं, ओके, नई कंसेप्ट है नहीं, बहुत ही सिंपल कंसेप्ट है। तो जो Force अप्लाई किया जाता है किसी भी ऑब्जेक्ट को अपनी तरफ खींचने के लिए, ओके, उस Force को कहा जाता है ग्रेविटेशनल Force. अब इस ग्रेविटेशनल Force की बात आई है तो हम सर आइजैक न्यूटन को कैसे भूल सकते हैं, क्योंकि उन्होंने ही तो ग्रेविटेशनल Force की खोज की थी। ओके, उन्होंने ही तो हमें इसके बारे में बताया था। So Sir Isaac Newton discover gravitational in 17th century. 17th century में उन्होंने ग्रेविटेशनल Force के बारे में हमें बताया। The earth gravitational force act in a direction opposite to that of an object moving upward. तो जो मान लीजिए ये अर्थ है और ये एक बॉल है, ये ऊपर ऊपर जा रहा है, ओके, उसको किसी ने ऊपर की ओर फेंक दिया, ये बॉल ऊपर ऊपर जा रहा है, तो अर्थ में जो ग्रेविटेशनल Force होगा, ये ग्रेविटेशनल Force इसे नीचे की ओर खींचने की कोशिश करेगा और आपने जो इस पर ताकत लगाई है मस्कुलर Force जिसे आप ऊपर भेज रहे हैं, तो ये ऊपर जाने की कोशिश करेगा। तो इसलिए ये कुछ ही दूरी तक ऊपर जा पाता है क्योंकि ग्रेविटेशनल Force कंटिन्यूअसली उसे नीचे खींचने की कोशिश करते रहता है। एक बार जाकर इसकी ताकत, यहाँ पर आपकी लगाई हुई ताकत जीरो हो जाती है और बाद में ये बॉल वापस नीचे गिरने का शुरू हो जाता है। So hence the speed of that object goes decreasing till the end is become zero. मैंने क्या बताया कि जितना Force आप लगाते हो ओके, बॉल ऊपर जाती है पर कंटिन्यूअसली उस पर ग्रेविटेशनल Force काम करते रहता है, इसलिए एक हाइट पर जाकर इस पर लगा हुआ Force जो है वो जीरो हो जाता है और इसलिए then the object start falling down instead of going up any further. और इसलिए जो ऑब्जेक्ट है वो नीचे गिरता है, ऊपर जाने के बजाय वो नीचे गिरना शुरू हो जाता है। So while falling its speed goes on increasing all the time due to gravitational force. और जब ये गिरता है तो गिरने के कारण, गिरते समय इसकी स्पीड हर पॉइंट पर बढ़ती जाती है। जैसे कि मान लीजिए, जैसे हमने इसके पहले वाले लेक्चर में भी आपको एक एग्जांपल दिया था, मान लीजिए ये कोई ढलान है, ओके, ये कोई पहाड़ है, ढलान है, और यहां से यहाँ पे आप बैठे हैं, ओके, आपकी साइकिल यहाँ पर है और यहाँ पर इस साइकिल पर बैठकर, ओके, आप साइकिल चला रहे हैं, ओके, आप इस साइकिल को चला रहे हैं। जब आप इस ढलान पे आएंगे, यहां पर आएंगे, ओके, तो यहां पर आपकी साइकिल की स्पीड कम होगी और जैसे जैसे आप बढ़ते जाएंगे आपकी स्पीड अपने आप बढ़ती जाएगी। आपको पैडल लगाने की जरूरत नहीं है, साइकिल को पैडल मारने की जरूरत नहीं है, उसकी स्पीड अपने आप ही बढ़ती चली जाएगी। क्यों? क्योंकि ये नीचे की ओर जा रही है, डाउन की ओर जा रही है, और डाउन में क्या है? Gravitational force. ये ग्रेविटेशनल Force इसे नीचे खींचने की कोशिश कर रहा है। समझ में आ रहा है? ये जो ग्रेविटेशनल Force है इसे नीचे खींचने की कोशिश कर रहा है, इसलिए इसकी स्पीड कंटिन्यूअसली कंटिन्यूअसली बढ़ती जाएगी। वैसे ही सेम जब कोई ऑब्जेक्ट नीचे की ओर गिरता है, ओके, नीचे की ओर गिरता है, तो उसकी स्पीड कंटिन्यूअसली इंक्रीज होती चली जाती है, क्योंकि उसे ग्रेविटेशनल Force अपनी तरफ कंटिन्यूअसली खींच रहा है, खींच रहा है, खींच रहा है, इसलिए उसकी स्पीड बढ़ती जाती है, बढ़ती जाती है, बढ़ती जाती है। Okay, now <clears throat> next, What happen is the different in the sound in a two action above? What can we can conclude from this? अब यहां पर देखिए, यहां पर दो एक्शन हो रही है। पहली एक्शन में बॉय जो है वो थोड़े से ऊपर से, थोड़े कम ऊपर से स्टोन को बकेट में छोड़ रहा है। ओके, अब यहां पर दूसरी एक्टिविटी में क्या है कि इन्होंने स्टोन को लिया, काफी थोड़ी ज्यादा हाइट से इस स्टोन को बकेट में डाला। तो यहां पर क्या हुआ, हम यहां पर साउंड की बात कर रहे हैं, तो साउंड में यहां पर हमें क्या फर्क दिखाई दिया कि जब कोई ऑब्जेक्ट ज्यादा स्पीड से, ज्यादा Force से किसी चीज को हिट करता है तो यहां पर ज्यादा साउंड हमें सुनाई आता है। ओके, और यहां पर हमें कम साउंड सुनाई आएगा। इसमें हमें ज्यादा साउंड सुनाई आएगा, इसमें हमें कम साउंड सुनाई आएगा। सेकंड क्या है, the action of lifting a sack are shown in the picture. इस पिक्चर में सैक उठाने की दो एक्शन है, एक सैक जो पूरी तरह से एम्प्टी है, खाली है, दूसरा सैक पूरी तरह से भरा हुआ है। One sack looks empty and the other one is full. What difference do you notice in the way the two sacks are lifted? अब ये दोनों जो सैक है ये लिफ्टेड किए गए, उठाए गए हैं, तो आप इनमें क्या डिफरेंसेस देखते हैं? तो सिंपली बात है, हमें यहाँ पर डिफरेंसेस जो देखने मिलता है वो ये है कि अगर आपका जो सैक है ये पूरी तरह से खाली है तो आपको ज्यादा ताकत नहीं लगानी पड़ेगी इसे उठाने के लिए, पर अगर सैक बहुत ज्यादा भरा हुआ है, भारी है, तो यहाँ पर इसे उठाने के लिए ज्यादा ताकत लगने वाली है। ओके, सो तो इससे कंक्लूजन जो हमें मिलता है वो है greater force must be applied to lifted greater weight. मतलब अगर आपको ग्रेटर वेट उठाना है, ज्यादा वेट उठाना है, तो आपको Force भी ज्यादा लगाना पड़ेगा। यहां पर देखिए, the gravitational force on the empty sack is a less, that is say it is a weightless, है ना। ये वेटलेस है, इसका एम्प्टी सैक है, ये खाली है, वेटलेस है, पर जो ग्रेविटेशनल Force जो है, बिगर सैक जो है, भारी सैक जो है, इसमें ग्रेविटेशनल Force ज्यादा लग रहा है। ओके, उसके बाद एक और चीज, ग्रेविटेशनल Force की बात आई है तो हम हमारे ब्रह्मांड को, यूनिवर्स को कैसे भूल सकते हैं। ओके, तो आइए देखते हैं, the gravitational force operates between the sun and the planets in the solar system. तो जो ग्रेविटेशनल Force है ये सोलार सिस्टम में भी ऑपरेट करता है। मतलब कि हमारे जो ये जितने भी प्लैनेट हैं, ये सारे प्लैनेट सन की आसपास, सन के अराउंड, जैसे ये सन है तो सारे प्लैनेट जो है सन के अराउंड रोटेट करते रहते हैं, घूमते रहते हैं। वो इसलिए घूमते हैं क्योंकि ये सब सन की ग्रेविटी से अटैच है। सन जो है इन्हें अपनी ओर खींचने की कोशिश कर रहा है, सन ने इन्हें ग्रेविटी से बांध कर रखा है, तो सन का ग्रेविटेशनल Force इन पर अप्लाई हो रहा है। ओके, इसलिए ये अपनी पोजीशन को छोड़कर कभी भी ये इस गैलेक्सी से बाहर नहीं जा सकते। ओके, ये अपने डायरेक्शन को बदल नहीं सकते, ये इसी डायरेक्शन में घूमते रहेंगे। So the gravitational force operate between the sun and the planet in the solar system. तो सोलार सिस्टम में सन और प्लैनेट के बीच में ग्रेविटेशनल Force ऑपरेट करता है। Because of it the planet revolve around the sun. At the same time gravity also operate between planet and their satellite. Then why don't all the planet and satellite fall towards the sun? अब यहां पर एक क्वेश्चन पूछा है, अगर ऐसा है, देखिए ये जो डायग्राम में हम देख रहे हैं, ओके, पिक्चर्स में हम देख रहे हैं कि ये जो सारे प्लैनेट्स हैं ये रिवॉल्व कर रहे हैं अराउंड the सन। वो इसलिए क्योंकि सन इन्हें अपनी ओर खींचने की कोशिश कर रहा है, सन इन्हें अपनी ओर खींचने की कोशिश कर रहा है। और उसी तरह से ये जो छोटे छोटे प्लैनेट हैं ये भी सन को अपनी ओर खींचने की कोशिश कर रहे हैं। ओके, तो एक रस्सी कोई इधर खींच रहा है, एक कोई इधर खींच रहा है। तो टग ऑफ वॉर में क्या होता है कि है ना, इधर वाली टीम इधर खींचती है, उधर वाली टीम उधर खींचती है। ओके, तो यहाँ पर जो Force हो जाता है वो जीरो हो जाता है और कोई काम नहीं हो पाता। अगर दोनों तरफ बराबर ताकत है कोई काम नहीं हो पाता। ओके, तो सन काफी बड़ा है पर ये इनसे काफी दूर है। ओके, इसलिए सन इन पर जो ताकत लगा रहा है वो थोड़ी सी कम पड़ जाती है और ये भी सन पर ताकत लगा रहे हैं। ओके, सन को अपनी तरफ खींचने की, और सन Force लगा रहा है अर्थ को अपनी तरफ खींचने की, और इसलिए दोनों एक दूसरे को आपस में खींच रहे हैं, जिसके कारण ये दोनों एक दूसरे की तरफ मूव नहीं होते। बट इसके कारण इसी कारण वो गोल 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 घूमते हैं। आपको एक सिंपल सा एग्जांपल बताएंगे। आप क्या कीजिए, आप एक पत्थर लीजिए, ओके, और उसको धागे से बांधिए, धागा अपने हाथ में लीजिए और उसे गोल गोल घुमाइए। तो ये जो Force है, यहाँ पर आपका जो हाथ है वो होगा सन, जो बीच में से सेंट्रिपिटल Force जनरेट करता है, सेंटर का Force जनरेट करता है, और जो स्टोन है वो होगा प्लैनेट, जो उस सर्कल से बाहर जाने की कोशिश कर रहा है। और जब ये दोनों मतलब अब वो प्लैनेट जो है, ओके, वो जो पत्थर है वो रस्सी को तोड़ के बाहर नहीं जा पाता, इसलिए वो गोल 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 घूमते रहता है। सेम यही काम यहाँ पर प्लैनेट के साथ होता है। सो I hope that कि ये आपको जरूर समझ में आ गया होगा कि ऐसा क्यों होता है। ओके, now अब देखते हैं मैग्नेटिक Force. तो मैग्नेट तो आपको पता है और आपने सभी ने मैग्नेट के साथ तो जरूर खेला होगा। ओके, तो मैग्नेटिक Force में क्या होता है कि मैग्नेट जो है वो आयरन मेटल को अपनी ओर खींचने की कोशिश करता है, अट्रैक्ट करने की कोशिश करता है। ओके, सो अब यहां पर देखिए ये अपनी ओर अट्रैक्ट करता है मैग्नेट खुद को, ओके, मैग्नेट मैग्नेट को और मैग्नेट आयरन मेटल्स को। So place on table, take a big iron nail towards the magnet, it stick to the magnet. Now hold the magnet upright in the air away from the nail, what happened? Okay, देखिए क्या हुआ, आपको पिन्स रखनी है कुछ टेबल पर और उस पर आपको मैग्नेट उसके ऊपर घुमाना है। ओके, या मैग्नेट को ऐसे उसके उसके आसपास लेके जाना है। तो आप देखोगे कि मैग्नेट उस आयरन मेटल को अपनी तरफ खींच लेगा। ये इसलिए ऐसा होता है क्योंकि मैग्नेटिक Force उस पर एक्ट करता है। Okay, the force exert by magnet is called magnetic force. समझना बहुत आसान है, एक ऐसा Force जो मैग्नेट के थ्रू एक्सर्ट किया गया तो उसे हम मैग्नेटिक Force कहेंगे। The force exert by a magnet is called magnetic force. उसके बाद देखिए frictional force. Okay, number fifth है frictional force. When a carom piece is flicked slightly, a slide over the carom board but stop at a certain distance. जैसे देखिए ये स्ट्राइकर है, स्ट्राइकर से इसे मारा गया, मारने के बाद इस स्ट्राइकर ने स्ट्राइक किया, ओके, इस कैरम के ये पीसेस को, और ये पीसेस जो है कहीं यहां से यहां तक आई, ओके, और वापस आके कहीं पर आकर ये रुक जाती है। ओके, ये क्या हो जाती है, कुछ देर बाद ये रुक जाती है। A ball rolling over a flat ground stop at a certain distance. Okay, जैसे मान लीजिए आपने किसी बॉल को किक किया या आपने बॉल को फेंका, तो जो बॉल होगा, ओके, वो ग्राउंड के ऊपर से रोलिंग करते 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 एक पोजीशन ऐसी आएगी जहां पर वो पूरी तरह से स्टॉप हो जाएगा, रुक जाएगा, एक जगह पर आकर वो रुक जाएगा। ओके, थर्ड क्या है, two surface rub against each other. दो सरफेस आप एक दूसरे को रब कीजिए। जब आप किसी दो चीज को एक दूसरे से रब करेंगे तो वो दोनों सरफेस गर्म हो जाएंगे। ओके, उसमें हीट जनरेट होगी। आप एक काम कीजिए, अपने दोनों हाथों को इस तरह से रख के हथेलियों को घिस कर देखिए अपने पाम्स को, you will feel some heating. Okay, कुछ गर्म सा फील करेंगे। When a brake is applied while riding a bicycle, stop after running a short distance. जब बाइसिकल चलती होती है और अचानक से ब्रेक लगा दिया जाए तो कुछ ही दूरी पर जाकर साइकिल जो है रुक जाती है। ओके, अब एक और चीज है, अब ये जो सारे एग्जाम्पल है ये फ्रिक्शनल Force के हैं। फ्रिक्शनल Force मतलब कैसा, जितना ज्यादा फ्रिक्शन उतनी कम स्पीड। जैसे मान लीजिए सिंपल सी बात है, अगर इस कैरम बोर्ड पे आपने पाउडर नहीं डाला तो क्या ये जो पीसेस है इजीली मूव हो जाएंगे? नहीं हो पाएंगे। क्यों? क्योंकि इनमें फ्रिक्शन ज्यादा हो जाएगा। तो फ्रिक्शन को लेस करने के लिए, कम करने के लिए इस पर बोरिक एसिड वाला पाउडर डाला जाता है, क्योंकि वो बहुत ज्यादा ही चिकना सॉफ्ट होता है, जिससे ये जो कैरम पीसेस है वो इजीली मूव हो जाते हैं। तो चलता हुआ बॉल जो है वो ग्राउंड पर रुक जाता है। वो इसलिए रुकता है क्योंकि वो ग्राउंड पर फ्रिक्शन कर रहा है, जमीन के साथ घिसते हुए चल रहा है, फ्रिक्शन कर रहा है। पर हमारी अर्थ अंतरिक्ष में घूम रही है। अब यहाँ पर देखिए, ये जो है ये फ्री मूविंग कर रहे हैं। ये जो ऑब्जेक्ट यहाँ पर आप देख रहे हैं ये ऑब्जेक्ट फ्री मूव कर रहे हैं। यहाँ पर कोई जमीन नहीं है जिसके ऊपर ये लुढ़कते हुए आगे बढ़ रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है, ये फ्री मूव कर रहे हैं और इसलिए ये इनकी मूवमेंट कभी नहीं रुकती। जैसे हमारी अर्थ है, सन के आसपास रोटेट कर रही है, मून जो है वो अर्थ के आसपास रोटेट कर रहा है, ओके, पर ये कभी रुकते नहीं है, ये घूमते ही रहते हैं। वो इसलिए क्योंकि ये किसी चीज पर रखे हुए नहीं है, इसलिए इनके बीच में कोई फ्रिक्शनल Force नहीं है और इसलिए ये कंटिन्यूअसली मूव कर रहे हैं। वैसे अगर यहाँ पर जीरो फ्रिक्शनल Force होता तो ये जो कैरम पीसेस है ये कभी नहीं रुकती, ये चलती रहती, चलती रहती, चलती रहती। समझ में आ रहा है? सो फ्रिक्शनल Force यहाँ पर हमारे लिए बहुत जरूरी है। किसी भी चीज को आप रब करके देखिए, ओके, आपको समझ में आ जाएगा। एक यहाँ पर देखिए, जैसे यहाँ पर बाइसिकल वाला एग्जाम्पल लिया गया था, ओके। अब यहाँ पर देखिए, take two piece of smooth paper and two of sand paper and rub them against each other. आप दो स्मूथ पेपर लीजिए और आप रब करके देखिए, इजीली रब हो जाएंगे। और आप दो सैंड पेपर लीजिए, जो दानेदार पेपर होते हैं, उनको रब करने की कोशिश करेंगे, आपको बहुत ताकत लगेगी उनको रब करने के लिए। So it is possible for us to walk on the ground only because of the force of friction. तो आपको पता है हम जमीन पर इसलिए चल पाते हैं क्योंकि वहां पर हम फ्रिक्शनल Force का यूज करते हैं। अगर फ्रिक्शनल Force नहीं होता या फिर जमीन पर फ्रिक्शन नहीं बनता तो हम चल नहीं पाते। आप अपनी जमीन को फ्रिक्शन लेस कर दीजिए, घर में टाइल्स के ऊपर काफी सारा तेल फेंक दीजिए, ओके, या फिर निरमे का पानी बना दीजिए और वहां पर आप चलने की कोशिश कीजिए, आसानी से आप नहीं चल पाएंगे, ओके, फ्रिक्शन लेस हो जाएगा और हम धड़ाम से नीचे गिर जाएंगे। So if there is no friction we would slip and fall. जैसे देखिए, अगर फ्रिक्शन नहीं होगा तो हम गिर जाएंगे। इसलिए तो शूज में और चप्पल्स में नीचे डिजाइन बनाई जाती है सोल पर ताकि फ्रिक्शन बना रहे। चक्कों पर ग्रिप बनाई जाती है साइकिल के, गाड़ियों के चक्कों पर, ताकि ग्रिप बनी रहे, ओके।
फ्रिक्शन बना रहे ताकि स्लीप ना हो। और जैसे ही उसकी ग्रिप जिस दिन खत्म हो जाती है, टायर जो है वो पूरा घीस कर प्लेन हो जाता है, तब गाड़ी जो है जल्दी स्लीप करती है। ओके, इसके बारे में तो आपको पता ही है। नेक्स्ट है electrostatic force. Okay, electrostatic force को आपके बारे में तो आपको तो उसके बारे में पता होगा। आप किसी कॉम को लीजिए, उसको अपने सिर के ऊपर रब कीजिए और पेपर पीसेस को अट्रैक्ट कीजिए, तो पेपर पीसेस जो है उस कॉम की तरफ अट्रैक्ट हो जाएंगे और उसमें वो चिपकने लगेंगे। So static electricity is produce on material like rubber, plastic and ebonite due to friction. तो जो स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी होती है ये प्रोड्यूस होती है कुछ ऐसे मटेरियल से, जैसे रबर में स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी बनती है, प्लास्टिक में बनती है, इबोनाइट की जो रॉड होती है, ओके, इबोनाइट के फ्रिक्शन से बनती है। So the force exert by such electrically charge material is called electrostatic force. तो ये जो है इलेक्ट्रिकली चार्ज मटेरियल, मतलब ये ऐसे हैं जो ये इलेक्ट्रिकली चार्ज हो जाते हैं। तो जब हम इनको अपनी बॉडी पर या हेयर पर रब करते हैं, ओके, रब करने पर ये इलेक्ट्रिकली चार्ज हो जाते हैं। और जो ऑब्जेक्ट इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है, चार्ज नहीं है, जैसे कि ये paper page, okay, paper page के जो टुकड़े हैं ये इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है, चार्ज नहीं है। कॉम जो है वो चार्ज है, ये चार्ज नहीं है। तो ये कॉम क्या करेगी, इन टुकड़ों को अपनी तरफ खींचने की कोशिश करेंगी, इसलिए ये उसकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं और उसे चिपक जाते हैं। उसके बाद देखिए कंबाइंड Force. कंबाइंड Force मतलब क्या है, देखिए आपको ये पिक्चर्स देखकर ही समझ में आ गया होगा कंबाइंड Force यानी क्या। Various type of force act on the object for a single action called combined force. मान लीजिए हमें किसी एक काम को करना है और किसी एक काम को, सिंगल एक्शन को, सिंगल एक्शन, एक काम <coughs> सॉरी, अगर हमें किसी एक काम को करना है और उस एक काम को करने के लिए various type of force act हो रहे, अलग अलग प्रकार के Force एक्ट हो रहे, तो उसे हम कंबाइंड Force कहते हैं। So various type of force act on the object for single action is called a combined force. जैसे कि मान लीजिए बाइक चलाना, बाइक चलाने के लिए अलग अलग Force एक्ट, आप एक्सीलेटर कर रहे हो तो इंजन घूम रहा है, इंजन के अंदर काफी सारे गियर घूम रहे, वो गियर गियर बॉक्स घुमा, गियर बॉक्स घूमने के कारण फिर वो चैन घूम रही है, चैन घूमने के कारण व्हील घूम रहे हैं, व्हील घूमने के कारण गाड़ी आगे बढ़ रही है। तो काम क्या है, बाइक को आगे बढ़ाना, बाइक को आगे चलाना, और उस काम को करने के लिए बहुत सारे मैकेनिकल Force एक साथ काम करते हैं। तो जब बहुत सारे मैकेनिकल Force एक साथ काम करते हैं तो उसे हम कंबाइंड Force कहते हैं। ओके, सो स्टूडेंट्स, ये थे फोर्सेस के काफी सारे एग्जाम्पल जो हमने इस लेसन में देखे थे। ओके, पूरे एग्जाम्पल हमने Force के देख लिए। यहाँ पर आपका लेसन कंप्लीट होता है। ओके, आइए देखते हैं इस लेसन में हमने क्या सीखा। We have learn that force is required to bring about any action. Force is necessary for making an object move. Force की जरूरत पड़ती है किसी भी ऑब्जेक्ट को एक्शन में लाने के लिए। Force जरूरी होता है किसी भी ऑब्जेक्ट को मूव करने के लिए, किसी भी ऑब्जेक्ट के चेंज the direction, मतलब डायरेक्शन को चेंज करने के लिए, okay, to change the shape, और उस ऑब्जेक्ट के शेप को चेंज करने के लिए। ओके, तो Force किस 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 चीज के लिए जरूरी है? ऑब्जेक्ट को मूवमेंट में लाने के लिए, ऑब्जेक्ट को रोकने के लिए, उसका डायरेक्शन बदलने के लिए और उसका शेप बदलने के लिए। ये चार चीजों को आप ध्यान में रखिएगा। Second, there are various type of force, और यहाँ पर अलग अलग तरह के Force है, सच है जैसे मस्कुलर Force है, मैकेनिकल Force है, ग्रेविटेशनल Force है, मैग्नेटिक Force है, फ्रिक्शनल Force है और इलेक्ट्रोस्टैटिक Force है। तो इन सभी Force के बारे में हमने पढ़ दिया है। सो स्टूडेंट्स, आप मुझे बताइए कमेंट बॉक्स में कि आपको Force और Force के टाइप समझ में आए या नहीं। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, और अगर आपको सच में वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। सो स्टूडेंट्स, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।